Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे polytechnic 1st semester के Applied Chemistry के most important questions के बारे में। अगर आप इन क्वेश्चंस को प्रिपेयर कर लेते हो तो कहीं ना कहीं आप सभी के एग्जामिनेशन में 50 आउट ऑफ 50 आने के पूरे चांसेज होते हैं। और मैं आप सभी को इन्फॉर्म करना ज़रूरी समझूंगा कि polytechnic 1st semester में Applied Chemistry एक ऐसा टॉपिक है, एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सबसे ज़्यादा बैक आती है। तो प्लीज़ ध्यान से अपनी प्रिपरेशन को करिए, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो उनको ज़्यादा प्रैक्टिस करने की कोशिश करिए, ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल याद करने की कोशिश करिए और अपनी हैंड राइटिंग और जो लिखने का तरीका है उसमें कुछ चेंजेस लाएंगे तो Applied Chemistry में बिल्कुल अच्छे नंबर ले आए पाए, ले पाएंगे। ठीक है, तो चलिए अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। अब मैं बात करता हूँ कि उन स्टूडेंट्स के बारे में जो polytechnic 1st semester के क्रैश नोट्स वाले ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं, तो उनके लिए सिर्फ प्राइस उन्नीस रुपये रखी गई है। आप इस नंबर पे कॉल करके, इसी नंबर पे पेमेंट करके, इसी नंबर पे आप व्हाट्सअप कर दीजिए, देन आपको नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा। चलिए टाइम बिना वेस्ट किए हुए अपनी इस 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज में मूव करते हैं। तो मैंने पहले ही ऐसी वीडियोस मैंने ला चुका हूं और आज का है फिर से एक वीडियो ला रहा हूं कि Applied Chemistry में प्लास्टिक क्या है। ठीक है, तो प्लास्टिक क्या है इसके बारे में आपको ध्यान देना है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक और थर्मोप्लास्टिक बहुलक में अंतर क्या होता है। ठीक है, अगला है नायलॉन सिक्स सिक्स पर टिप्पणी कीजिए। ठीक है, और फिर इसी तरीके से है नायलॉन सिक्स, एक नायलॉन सिक्स सिक्स है, एक नायलॉन सिक्स, इस पर भी आपको टिप्पणी तैयार कर लेना है और बैकेलाइट भी तैयार कर लेनी है। और इस तरीके के IUPAC आप सभी के एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, जैसे ये आपका है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है। तो आपके IUPAC पूरे सात नंबर में पूछे जाते हैं। ठीक है, अगर आपने IUPAC भी तक नहीं पढ़ा है तो मैंने IUPAC की महा मैराथन क्लास ली थी, उस महा मैराथन में शुरुआत से मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस किया है। तो आप सभी उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के माध्यम से अपनी IUPAC को बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर पाओगे मात्र दो घंटे में। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाओ IUPAC का महा मैराथन अटेंड कर लो। अगला है ब्यूना एस तथा ब्यूना एन रबर में अंतर बताइए। तो ब्यूना एस तथा ब्यूना एन रबर में क्या अंतर है इसको समझने की कोशिश करिए। बहुलीकरण तथा संघनन में अंतर, तो बहुलक दो प्रकार के हैं, एक संघनन बहुलक है, योग, योगात्मक बहुलक है, तो उनकी भी डिफिनीशन आप सभी तैयार कर लेना। चलिए बैकेलाइट, जैसे मैंने बताया था कि बैकेलाइट यहाँ पर आ गया है। अगला है जैव बहुलक क्या है, और इसी तरीके इसी में आता है जैव अपकर्षणी बहुलक, तो इनको भी आप सभी को तैयार कर लेना है। अगला है संक्षारण रोकने की विधियों का वर्णन कीजिए। तो संक्षारण रोकने की कौन सी विधि है, जंग लगने की क्रिया विधि है और संक्षारण के विद्युत सिद्धांत, इन तीनों को आप तैयार कर लेना। अगर इन तीनों में से कोई तैयार है, अगर आपको तीनों तो टॉपिक अलग हैं, अगर कुछ भी नहीं आ रहा है तो इन जरूर इन तीनों टॉपिक को याद करके उस संक्षारण टॉपिक में मिक्स करके लिख देना। ठीक है, संक्षारण के प्रत्यक्ष रासायनिक सिद्धांत पर टिप्पणी लिखिए। ठीक है, चलिए संक्षारण से आप क्या समझते हैं, संक्षारण को रोक प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। संक्षारण के अम्ल संक्षारण सिद्धांत पर टिप्पणी कीजिए। ठीक है, विद्युत रासायनिक श्रेणी पर टिप्पणी कीजिए। गैल्वेनिक श्रेणी क्या है इसको भी समझाना है। मानक इलेक्ट्रोड विभव क्या है उसे समझाना है आपको। आपके सिलेबस में नर्स इक्वेशन भी दिया है, बट नर्स इक्वेशन कभी आज तक पूछा नहीं गया है, तो आप इसे एक बार देख लेना, बाकी पूछा नहीं जाने वाला क्वेश्चन है। अपचयन तथा उपचयन यानी तथा रेडॉक्स अपक्रिया, ठीक है, इनको आप तैयार कर लेना, ठीक है। ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन ये भी काफ़ी बार पूछा गया है दो दो नंबर में। विद्युत अपघटनी सेल भी आप तैयार कर लेना। पानी के टीडीएस स्तर को वर्गीकृत कीजिए, ओ ऑनर विधि समझाइए, ठीक है। जैसा कि मैंने जल उपचार वाले जो भी चैप्टर है उस पर दस नंबर में पूछा जाता है, तो जल उपचार चैप्टर को मैंने दो पार्ट में कवर किया है और आपके पूरे दस नंबर अच्छी तरीके से तैयार करवा दिए हैं। तो अगर आपने आधे आधे घंटे का दो लेक्चर है उसे आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाओ आधे आधे घंटे का दो लेक्चर है कवर कर लो, पूरे दस नंबर आपको यहीं से पक्के कर दिए जाएंगे। चलिए अब क्रामर तथा फेनन आपको पता चल गया, जल की अस्थायी कठोरता अस्थायी कठोरता दोनों को समझना है, ठीक है। बफर विलयन और उनके महत्व पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट होता है दो दो नंबर में डिफिनीशन, चाहे बीओडी की पूछ ली जाए चाहे सीओडी की, तो बीओडी और सीओडी में अंतर बताइए क्या होता है, ठीक है। जल को मृदु बनाने के लिए आयन विनिमय रेजिन सिद्धांत क्या है, इसको किस प्रकार लागू किया जाता है, इसको समझाना है। बॉयलर पर पपड़ी कैसे बनती है, इससे क्या हानि होती है, हानियाँ होती हैं। बॉयलर जो होती है जिसमें आपको बॉयलर जो होता है बड़ा बड़ा बॉयलर होता है जिसमें पानी को गर्म करके स्टीम बनाई जाती है, जो कि स्टीम का यूज़ किया जाता है टरबाइन को मूव कराने में, जहाँ से आपको बिजली प्राप्त होती है, तो उस बॉयलर की बात की जा रही है। परम्यूटेट विधि क्या होती है, परम्यूटेट ये जल को किस प्रकार मृदु करते हैं, ठीक है। परम्यूटेट या जियोलाइट विधि जिसे कहते हैं। जल को रोगाणु रहित करने के लिए उपयोग में आने वाली विधियों का वर्णन कीजिए। लास्ट ईयर का क्वेश्चन है, दो दो विधियों का पूछा था, तो आप दो विधि कम से कम तैयार कर लीजिएगा। कठोर जल का मृदुकरण किस प्रकार किया जाता है, जल की कठोरता के निर्धारण की ईडीटीए विधि बताइए। पेंट क्या होता है, अच्छे पेंट के गुण बताइए। फ्लैश पॉइंट व क्लाउड पॉइंट एक एक नंबर में पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसे भी आप तैयार कर लेना। स्नेहक क्या होता है, इसके औद्योगिक अनुप्रयोग, बियरिंग में स्नेहक एक आदर्श स्नेहक। अगर स्नेहक टॉपिक आप सभी को नहीं पता है तो स्नेहक टॉपिक बहुत ईजी टॉपिक है, ये आपके घर से भी रिलेट करता है, ठीक है। तो एक बार इसे आप पढ़ लेंगे तो अच्छी तरीके से आपको आ जाएगा। कोल गैस क्या है, इसे बनाने की विधि बनाने की विधि बताइए। बायोगैस के गुण तथा दोष बताइए। ऑक्टेन तथा सीटेन नंबर, मैं इन सबको बता दूं कि ऑक्टेन और सीटेन नंबर जो है इनमें से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता था, चाहे ऑक्टेन पूछा जाए चाहे सीटेन पूछा जाए, और आपके दो नंबर में पूछा जाएगा ऑक्टेन सीटेन, ठीक है। तो आप दोनों की डिफिनीशन आप अच्छी तरीके से तैयार कर लेना, आपको कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन उसमें से जरूर मिल जाएगा। बम कैलोरीमीटर से ठोस एवं द्रव ईंधन का ऊष्मीय मान ज्ञात करने की सचित्र वर्णन कीजिए। लास्ट ईयर न्यूमेरिकल पूछा गया है, तो कहीं ना कहीं इस बार अगर बम कैलोरी मापक पूछ लेता है तो आप जरूर आराम से पाँच नंबर पा पाओगे। ईंधन के ऊष्मीय मान को परिभाषित करिए, उच्च ऊष्मीय मान और निम्न ऊष्मीय मान दोनों को बताना है, तो दोनों को आप अच्छी तरीके से तैयार कर लेना। सिग्मा बॉन्ड एवं पाई बॉन्ड में क्या अंतर होता है इसको बताना है। वेस्पर थ्योरी क्या है और वेस्पर थ्योरी जो भी है अमोनिया एवं जल के अणुओं की संरचना को बताइए, और वेस्पर थ्योरी का फार्मूला भी आपको सॉरी फॉर्म भी पता होना चाहिए, ठीक है।
अगला है कक्षकों के संकरण से आप क्या समझते हैं, इनके प्रकारों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी बहुत सरल है, पाँच से चार पॉइंट है, मैंने ऑलरेडी नोट्स में बता रखा है, ठीक है। हुंड्स रूल को परिभाषित कीजिए। पाइलू का अपवर्जन नियम क्या है, क्वांटम संख्या क्या है, इनके सभी प्रकार को संक्षेप में समझाइए। तो इतने क्वेश्चन आप सभी को मैंने बता दिए हैं। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ दिल से लाइक कर देना, और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all. और अगर टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया तो चैनल टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, सबसे पहले वो इंपॉर्टेंट अपडेट तो टेलीग्राम पर ही मिल पाती है। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही था।